Hi everyone, welcome back to Himanshu Gupta makeup YouTube channel. तो आज हम आपके लिए बहुत ही soft subtle glass finish makeup लेके आए हैं। आज हम आपको सिखाने वाले हैं कैसे कैसे आप इजी स्टेप्स करके बहुत ही सुंदर लुक अचीव कर सकते हो। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। अभी जो हमने इनके लेंसेज डाले हैं वो हैं ओ लेंस के स्कैंडी ऑलिव, बहुत ही सुंदर सटल सा शेड है ये। एंड आज हम इनके आई बेस के लिए अलग शेड यूज़ कर रहे हैं। आप हमें हम हमेशा लिक्विड कंसीलर्स यूज़ करते हैं, बट आज हम यूज़ कर रहे हैं क्रायोलान का डर्मा। एंड जो शेड हम यूज़ कर रहे हैं वो है डी फोर। हम इनकी आईज़ पे अच्छे से स्प्रेड कर देंगे क्योंकि जो ये बेस है ये थोड़ा क्रीमी है, तो अच्छे से स्प्रेड कर देना है। एंड उसके बाद हम थोड़ा थोड़ा पाउडर सेट कर रहे हैं, बिल्कुल मिनिमल पाउडर सेट करना है, ज़्यादा पाउडर नहीं सेट करना है, नहीं तो आपकी आई शेडो स्टिक नहीं होंगी, फॉल ऑफ होनी शुरू हो जाएंगी। अच्छे से हमने ब्रश के साथ मिनिमल पाउडर को सेट कर दिया। एंड अभी हम बिग ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से ट्रांजिशन कलर बना रहे हैं। एंड जो हम पैलेट यूज़ कर रहे हैं ये है हुडा ब्यूटी की पैलेट, बहुत ही अच्छी पैलेट है। बहुत सटल सटल से हमने दो शेड लिए हैं, एक थोड़ा पिंक में है एंड थोड़ा स्किन शेड है। दोनों साइड हम सेम ट्रांजिशन कलर अप्लाई कर देंगे एंड अच्छे से ब्लेंड करना है। हमेशा ध्यान रखना है कि आप ब्रश को मिड से पकड़ें, ना ज़्यादा आगे से पकड़ना है ना ज़्यादा पीछे से पकड़ना है, नहीं तो हमारी ब्रश की ब्लेंडिंग है वो बिल्कुल अच्छी नहीं होगी, आई मेकअप हमारा बिल्कुल अच्छा नहीं होगा। Blending is the main key जिससे आपका मेकअप बहुत सुंदर होगा। एंड अभी हम यूज़ कर रहे हैं फॉरएवर फिफ्टी टू की स्पूक पैलेट, बहुत अच्छी पैलेट है। एंड इसमें से हम स्मॉल ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से आउटर कॉर्नर पे पर्पल कलर प्लेस कर रहे हैं। आउटर कॉर्नर पे भी प्लेस करें एंड थोड़ा थोड़ा इसको क्रीज एरिया पे भी लेके आ रहे हैं। एंड थोड़ा सा ट्रांजिशन कलर के साथ मिक्स करते हुए अच्छे से ब्लेंड कर देंगे। दोनों साइड पे हमें सेम कलर्स ही यूज़ करने हैं। एंड ध्यान रखना है कि हम हमेशा जो मेकअप करें वो साइमल्टेनियसली करें, मतलब एक शेड अप्लाई करके फिर दूसरी साइड भी वही शेड अप्लाई करें। उससे क्या होगा, जो हमारा आई मेकअप है बिल्कुल भी मेस नहीं होगा एंड बहुत अच्छे से आई मेकअप कंप्लीट हो जाएगा। दूसरी साइड भी हम वही सेम पर्पल शेड लेके स्मॉल ब्लेंडिंग ब्रश के साथ अच्छे से अप्लाई कर दिया हमने। बहुत ही सॉफ्ट सी सटल सी लुक करने वाले हैं हम आज। एंड इनर कॉर्नर पे भी हम थोड़ा थोड़ा वो पर्पल सा शेड दे रहे हैं दोनों साइड पे। एंड अभी हम शिमर अप्लाई करने वाले हैं। शिमर अप्लाई करने के लिए हमने शोपेरल की दो पैलेट ली है, एक है पार्टी हार्ट और दूसरी है ट्विलाइट। एंड इसमें से हमने रिफ्लेक्टर लिया है, बेसिकली ये रिफ्लेक्टर है, थोड़ा सा ब्लू रिफ्लेक्ट कर रहा है एंड थोड़ा सा पर्पल रिफ्लेक्ट कर रहा है। हमने टू शेड्स मिक्स किए हैं। एंड जो हम ब्रश यूज़ कर रहे हैं ये है फ्लैट कम फ्लफ़ी ब्रश। अगर आपको लगता है कि मुझे शिमर अप्लाई करने में मुश्किल आती है तो आप हमें अपने हैंड की हेल्प से या फिंगर की हेल्प से भी अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं, डैब डैब करके थोड़ा सा ड्रैग करके। बट ये अभी हम ब्रश की हेल्प से अच्छे से अप्लाई कर रहे हैं दोनों आईज़ पे। एंड आप देख रहे होंगे कि हम सिर्फ थोड़ा सेंटर सेंटर में अप्लाई कर रहे हैं, इनर कॉर्नर के साथ हमने ज्वाइन नहीं किया है शिमर को, तो अच्छे से हम ब्लेंड कर रहे हैं।
फुल आइज़ पे हम ब्लेंड कर रहे हैं सेम ब्रश के साथ। बहुत ही सुंदर लग रहा है शिमर। अगर आपके पास ऐसे क्लाइंट्स आते हैं जो कहते हैं कि मुझे बिल्कुल सटल लुक चाहिए तो आप उनके ये रिफ्लेक्टर्स अप्लाई कर सकते हैं। एंड उसके ऊपर हमने स्पूक्ड पैलेट से थोड़ा सिल्वरिश सा वाइटिश सा शेड लिया है, शिमर शेड लिया है। एंड उसके ऊपर हम रिफ्लेक्टर के ऊपर उसको अच्छे से अप्लाई करें एंड थोड़ा सा इनर कॉर्नर पे भी लेके जा रहे हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर शेड बन चुका है। अच्छे से अप्लाई कर दिया हमने। एंड इसके बाद हम काजल पेंसिल अप्लाई कर रहे हैं। आज जो हम काजल पेंसिल यूज़ कर रहे हैं ये है कलर एसेंस की पेंसिल। ये भी बहुत अच्छी पेंसिल है। ये भी हमारे पास एज पीआर के लिए आई थी तो हमें बहुत अच्छी लगी ये पेंसिल। अच्छे से अप्लाई कर दिया। आप देख रहे होंगे बहुत ही पतला सर अप्लाई कर रहे हैं लाइनर को। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है क्योंकि आपने देखा होगा हम अपनी हर एक वीडियो में हमेशा काजल पेंसिल को एज अ लाइनर अप्लाई करते हैं। इससे क्या होता है कि जो हमारा मेकअप है वो और ज़्यादा थोड़ा ब्यूटीफाई हो जाता है। एंड अभी हम उसको स्मच कर रहे हैं। बहुत छोटा सा प्रिसाइज पेंसिल ब्रश लिया है हमने, अच्छे से इसको स्मच कर देंगे एंड इसके बाद हम उसको शेडो के साथ लॉक कर देंगे। अब शेडो आपको कैसे जज करनी है कि आपको कौन सी शेडो यूज़ करनी है। अगर आप ब्लैक काजल पेंसिल यूज़ कर रहे हैं तो इसके ऊपर आप ब्लैक शेडो डिपॉजिट करेंगे। अगर आप ब्राउन पेंसिल यूज़ कर रहे हैं तो आप इसके ऊपर ब्राउन शेडो डिपॉजिट करेंगे। अब वही सेम ब्लैक जो हमने लिया है वो है अर्बन डीके का ब्लैक आउट। बहुत ही अच्छा इंटेंस ब्लैक शेडो है ये। आप अपनी किसी आई पैलेट में से भी ब्लैक कलर ले सकते हैं। वो अच्छे से ब्लेंड करना है, स्मज करना है, लॉक करना है अच्छे से हमारी काजल पेंसिल को, ताकि जब क्लाइंट आईज ओपन करे तो जो हमारी काजल पेंसिल है वो हमारे आई मेकअप को बिल्कुल भी स्पॉइल ना करे। तो हमने बहुत ही सुंदर सा सटल लुक कंप्लीट कर दिया है। अभी आईज पेंडिंग है जो हम आफ्टर पाउडर करेंगे। तो अभी हम बेस शुरू करने वाले हैं। बेस के लिए हम वेट वाइप की हेल्प से अच्छे से अंडर आइज क्लीन करेंगे, क्योंकि जब हम शिमर अप्लाई करते हैं तो शिमर फॉल ऑफ भी होता है थोड़ा थोड़ा, तो वो आईज़ पे, आईज़ के अंडर आ जाता है एंड बेस को भी थोड़ा डिस्ट्रॉय कर देता है। अगर उसको हम अवॉइड नहीं करते हैं तो बेस हमारा ग्रे भी हो सकता है। तो अभी हम कलर एसेंस की पेंसिल को ऊपर भी लगा रहे हैं, जिसको हम वाटर लाइन बोलते हैं, अपर वाटर लाइन, उस पर हम अच्छे से अप्लाई कर देंगे दोनों आईज़ पे। एंड ध्यान रखना है कि जब आप इसको अप्लाई करें तो क्लाइंट को बिल्कुल भी हार्म ना हो, आपने उन्हें नीचे देखने के लिए बोलना है एंड बिल्कुल हल्के हाथों से उनकी अपर वाटर लाइन को स्ट्रेच करना है। अभी हम यूज़ कर रहे हैं हमारा favourite all in all skin type primer, that is from Smashbox. Smashbox का फोटो फिनिश प्राइमर यूज़ कर रहे हैं एंड फ्लैट ब्रश की हेल्प से, ये flat brush from MAC, and अच्छे से हम इसको स्प्रेड कर देंगे all over the face, nose पे भी, फोरहेड पे भी, अपर लिप्स पे भी अच्छे से स्प्रेड कर देना है हमें। एंड अगर आपको लगता है कि मेरा जो प्राइमर है वो रह जाता है स्किन पे, अच्छे से मर्ज नहीं होता, तो आफ्टर ब्रश आप फिंगर्स की हेल्प से भी उसको अप्लाई कर सकते हैं।
एंड अभी हम करेक्शन करने वाले हैं। करेक्शन के लिए हमने जो करेक्टर यूज़ किया है वो है एले गर्ल का ऑरेंज एंड इसके अंदर एले गर्ल का वार्म हनी थोड़ा सा मिक्स कर लिया है ताकि ये न्यूट्रल टोन बन जाए, बिल्कुल भी ऑरेंज शेड ना रहे। एंड वार्म हनी जो डार्कर शेड है न्यूट्रलाइज करने के लिए यूज़ होता है, उसको हम दोनों को मिक्स कर चुके हैं। अगर आपको लगता है कि मेरे को प्रॉब्लम आती है शेड को मिक्स करने में, सबसे पहले आप ऑरेंज करेक्टर लगा सकते हैं एंड उसके बाद आप उन्हीं एरियाज़ पे वार्म हनी, अगर उनकी फेयर टू मीडियम स्किन है और अगर डस्की स्किन है तो आप फॉन शेड भी यूज़ कर सकते हैं। रियल टेक्निक के ब्रश के साथ हमने अच्छे से अप्लाई कर लिया है around the mouth, under eyes, forehead, अच्छे से अप्लाई कर देना है। एंड क्वांटिटी हमेशा ध्यान रखनी है कि ऑरेंज की क्वांटिटी बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, नहीं तो हमारा बेस जो है वो ऑरेंज ऑरेंज लगेगा एंड आफ्टर फाउंडेशन कंसीलर भी वो ऑरेंज ऑरेंज रिफ्लेक्ट करेगा। तो अभी हम ऑरेंज अच्छे से अप्लाई कर चुके हैं। अभी हम लगाने वाले हैं इनके फाउंडेशन। फाउंडेशन आप कौन सी यूज़ करते हो आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताना। अभी जो हम यूज़ कर रहे हैं वो है नार्स। नार्स का हमने जो शेड लिया है वो है पंजाब, बहुत ही अच्छा शेड है ये। इनकी स्किन टोन से थोड़ा सा फेयर है बट इनकी स्किन टोन पे चला जाएगा क्योंकि हम इनको थोड़ा सा फेयर लुक ही देने वाले हैं आज। क्योंकि अगर हम सेम टोन का जो शेड है वो यूज़ करते हैं तो क्या होता है कि वो थोड़े टाइम बाद न्यूट्रलाइज हो जाता है एंड इसलिए हम थोड़ा सा one tone up shade use कर रहे हैं। फ्लैट ब्रश की हेल्प से हम all over the face apply कर देंगे फाउंडेशन को एंड उसके बाद हम कंसीलर करेंगे, लिक्विड ब्लश करेंगे और भी बहुत सारे स्टेप्स करेंगे। एंड कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको हमारा ये tutorial इजी लगा एंड पिछले वाला tutorial जो हमने पोस्ट किया था वो कितना इन्फॉर्मेटिव था आपके लिए, क्या क्या न्यू न्यू थिंग्स आपको पता लगी, न्यू न्यू टेक्निक्स पता लगी जो आपको अब हमेशा प्रॉब्लम आती थी बेस बनाने में या आइज़ करने में, उससे क्या क्या हेल्पफुल रहा आपके लिए, ज़रूर कमेंट करके बताना। तो अभी हम फुल फेस फाउंडेशन को अप्लाई कर चुके हैं। आपने देखा होगा कि हमने जो फाउंडेशन अप्लाई की है बिल्कुल भी ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं अप्लाई की है, मिनिमल क्वांटिटी अप्लाई की है। बट आपको ध्यान रखना है कि जो क्वांटिटी है वो इतनी भी कम ना हो कि हमारा जो बेस है वो न्यूट्रलाइज ही हो जाए। तो अभी हम ब्लेंडर जो यूज़ कर रहे हैं वो है प्लूम का, अच्छे से ब्लेंड कर रहे हैं फाउंडेशन को। और जो ब्लेंडर हमने यूज़ किया है वो डैम्प ब्लेंडर है, बिल्कुल भी ड्राई ब्लेंडर नहीं यूज़ करना है। ड्राई ब्लेंडर आपके फाउंडेशन को एब्जॉर्ब कर लेगा, वेयर एज जो आपका डैम्प ब्लेंडर है वो अच्छे से ब्लेंड करेगा, जो आपका जो बेस है वो बहुत ही ज़्यादा फ्लॉलेस हो जाएगा। तो हमने अच्छे से फुल फेस ब्लेंडर को चला लिया है। एंड अभी हम कंसीलर यूज़ कर रहे हैं। कंसीलर जो आज हम यूज़ कर रहे हैं वो है टू फेस्ड का एंड जो शेड है वो है मार्शमेलो। बहुत ही अच्छा शेड है मार्शमेलो। जैसे आप कैंडी खाते हो थोड़ी वाइट होती है, वैसे ही थोड़ा सा ही वाइटर कंसीलर है। एंड इसको हम टी जोन पे अप्लाई कर देंगे, अंडर आइज पे अप्लाई कर देंगे। ज़्यादा क्वांटिटी नहीं अप्लाई करनी है, बट मिनिमल भी नहीं करनी है, बिल्कुल एक्यूरेट क्वांटिटी अप्लाई करनी है। एंड थोड़ा थोड़ा इसको हम साइड ऑफ द चीक्स भी लगाएंगे। एंड सेम वही ब्लेंडर के साथ जिसके साथ हमने फाउंडेशन को ब्लेंड किया था, उसी सेम ब्लेंडर के साथ हम कंसीलर को भी अच्छे से ब्लेंड कर देंगे। बहुत ही ज़रूरी है हमारे फाउंडेशन कंसीलर को अच्छे से ब्लेंड करना, नहीं तो हमारा मेकअप पैची भी हो सकता है। कमेंट्स में आप लोग लिखते हो कि मेरा मेकअप पैची हो जाता है, ग्रे हो जाता है, उसके कई रीजंस हैं। फर्स्ट रीज़न है कि आपका फाउंडेशन शेड जो है वो एक्यूरेट नहीं है, या आपने बहुत ज़्यादा फेयर ले लिया है या बहुत ज़्यादा डार्क ले लिया है, या आपका ब्लेंडर जो है वो बिल्कुल अच्छा नहीं है। अगर आपका ब्लेंडर हार्ड होगा तो आपका जो मेकअप है वो पैची दिखना शुरू हो जाएगा, क्योंकि ब्लेंडर जो है वो जो शेड है या जो फाउंडेशन है उसको एब्जॉर्ब करना शुरू कर देगा। एंड उसके बाद कंसीलर भी बहुत अच्छा होना ज़रूरी है। अगर कंसीलर की कवरेज नहीं होगी तो वो फाउंडेशन उससे भी एब्जॉर्ब होगी। तो अभी हम अच्छे से ब्लेंड कर देंगे अपने फाउंडेशन एंड कंसीलर को। अभी हम क्रीम कॉन्टोरिंग कर रहे हैं। क्रीम कॉन्टोरिंग के लिए जो आज हमने प्रोडक्ट लिया है वो है मैक की कंसीलर पैलेट। एंड आप देख रहे होगे कि अभी जो कंसीलर सॉरी जो अभी हम कॉन्टोरिंग कर रहे हैं वो हमने ईयर की स्टार्टिंग से शुरू की है एंड लिप्स की डायरेक्शन की टुवर्ड्स हम लेके जा रहे हैं, बट बिल्कुल भी लिप्स के साथ टच नहीं करनी है, टू फिंगर्स का गैप होना चाहिए। एंड अच्छे से ब्लेंड कर दिया है हमने कॉन्टोरिंग को। एंड अभी हम जो जॉ लाइन है उस पर थोड़ा कंटोर कर रहे हैं। वैसे हमारे मॉडल को नीड नहीं थी इतनी कॉन्टोरिंग की, बट आपको सिखाने के लिए हमने ये कॉन्टोरिंग स्टेप किया है ताकि जो हमारी यूट्यूब फैमिली है उनको अगर प्रॉब्लम आती है क्रीम कॉन्टोर करने में या लिक्विड कॉन्टोर करने में, तो उनको बेसिकली पता लग सके कि कहाँ से हमें कॉन्टोरिंग शुरू करनी है, कहाँ तक लेके जानी है। सो हमें ज़रूर बताना कि आपको कॉन्टोरिंग ईजी लगनी शुरू हुई कि नहीं हुई। तो अभी हम रीकोड का गूज़बम्प शेड ले रहे हैं। पिछली बार हमने यूज़ किया था लिक्विड ब्लश एंड अब हम यूज़ कर रहे हैं क्रीम ब्लश। दोनों ही बहुत अच्छे हैं, जो आपको कन्वीनियंट लगता है आप वो यूज़ कर सकते हैं। वही सेम टेपर्ड ब्लश जो सेफोरा से है उसकी हेल्प से हम नेचुरल लुक देने के लिए लिक्विड सॉरी क्रीमी ब्लश को अप्लाई कर रहे हैं। बहुत ही सुंदर सी लुक आने वाली है। एंड तक ज़रूर देखना, आपको बहुत सारी नॉलेज मिलने वाली है, नई नई टेक्निक्स पता लगने वाली हैं।
एंड अभी हम पाउडर सेटिंग कर रहे हैं। पाउडर आज हम यूज़ कर रहे हैं वो है शनैल का। शनैल का पाउडर बहुत ही अच्छा एंड बहुत ही फाइन पाउडर है। सबसे पहले हमने अंडर आइज़ पे पाउडर को सेट कर दिया एंड उसके बाद हम लाफ लाइंस पे या जिसको हम स्माइल लाइंस भी बोलते हैं उस पर हम पाउडर को सेट करेंगे एंड उसके बाद हम फुल फेस को पाउडर के साथ सेट करेंगे ताकि जो हमारा बेस है वो मैट हो जाए, बिल्कुल भी ग्लॉसी ना रहे। अगर हमारे क्लाइंट को ग्लॉसी मेकअप चाहिए तो उसको हम पाउडर थोड़ा मिनिमल कर देंगे बट फुल फेस अप्लाई करेंगे एंड हाइलाइटर के साथ हम उनको थोड़ा ग्लॉसी फिनिश देंगे। आज जो हम कंटोर यूज़ कर रहे हैं वो है कलर एसेंस का कंटोर। इसका कोई शेड नहीं है, इसमें एक ही कंटोर आता है। एंड वही सेम एरिया जहाँ पर हमने क्रीम कंटोरिंग की थी उसी के ऊपर ही हम इसको थोड़ा थोड़ा कंटोरिंग कर देंगे ताकि पाउडरी इफेक्ट आ जाए एंड बहुत ही सुंदर शेप मिल जाए फेस को, इल्यूशन क्रिएट हो जाए। एंड जो ब्रश हम यूज़ कर रहे हैं प्रो आर्ट का ब्रश, ये भी बहुत अच्छा ब्रश है। इजीली जो कंटोरिंग है इसको आप कंटोरिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हो, इसको आप हाइलाइटर के लिए भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास कोई और ब्रश है कंटोरिंग के लिए तो वो भी यूज़ कर सकते हो। प्रो आर्ट में एक टेपर्ड ब्रश भी आता है, वो भी बहुत अच्छा ब्रश है, आप वो भी यूज़ कर सकते हो। तो अभी हम कंटोरिंग अच्छे से कर चुके हैं, अभी हम नोज़ कंटोरिंग करेंगे। नोज़ कंटोरिंग के लिए जो ब्रश लेना है वो थोड़ा प्रिसाइज होना चाहिए, बिल्कुल भी फैला नहीं होना चाहिए। अगर आपका ब्रश प्रिसाइज नहीं होगा तो आपका जो नोज़ है वो ब्रॉड लगना शुरू हो जाएगा एंड जो कलर है वो भी स्प्रेड हो जाएगा। तो नोज़ कंटोरिंग भी हम कर चुके हैं एंड अभी हम नेक्स्ट स्टेप करेंगे ब्लशर। ब्लशर जो हम यूज़ कर रहे हैं आज वो है के ब्यूटी का एंड दूसरा है मैक का। दो शेड्स हम मिक्स कर रहे हैं। के ब्यूटी का जो शेड है उसका नाम है स्वीट सैलमन एंड जो मैक का है, मैक वाला है डेंटी। दोनों ही ब्लशर्स पिंकी टोन में हैं और बहुत ही अच्छे ब्लशर्स हैं, पीची पिंकी सा इफेक्ट देते हैं। एंड जो हम ब्रश यूज़ कर रहे हैं ये है लंदन प्राइम का ब्रश, बहुत ही अच्छा ब्रश है। ब्लशर को इजीली अप्लाई कर देता है एंड थोड़ा ब्लेंडेड इफेक्ट देता है। एंड अभी जो हमारे पास प्रोडक्ट है वो है कलर एसेंस का हाइलाइटर। इसको हम सिर्फ वीडियो शूट के लिए अप्लाई कर रहे हैं थोड़ा थोड़ा एंड उसके बाद हम दूसरा हाइलाइटर अप्लाई करेंगे। बट इससे भी बहुत ज़्यादा अच्छी लुक आ रही है, ग्लास फिनिश लुक आ रही है। एंड आपको लगता है कि अगर जितना अच्छा प्रोडक्ट होगा उतना ही अच्छा हमारा रिज़ल्ट आएगा, ये तो मैटर करता ही है, बट हमारी टेक्निक्स बहुत मैटर करती हैं। जिस वे से हम ब्लशर को अप्लाई कर रहे हैं, जिस वे से हम फाउंडेशन अप्लाई कर रहे हैं, ब्लेंड कर रहे हैं, वो भी बहुत मैटर करता है। तो हम हाइलाइटर अच्छे से अप्लाई कर चुके हैं क्योंकि हम ग्लास फिनिश लुक दे रहे हैं। उसके बाद हम ब्रोस के लिए यूज़ कर रहे हैं brow tint. Brow tint is from N Y X and जो शेड है वो है एस्प्रेसो। एंड वही सेम कलर एसेंस की काजल पेंसिल हम अप्लाई कर रहे हैं अंडर आइज़ पे। बहुत ही अच्छी पेंसिल है, इसको काजल की तरह हमने अप्लाई कर दिया एंड थोड़ा थोड़ा इसको बाहर हमने अप्लाई कर दिया। इसको थोड़ा सा स्मजी लुक देने के लिए हम ब्रश के साथ स्मज करेंगे।
दोनों आइज़ पे हमने अप्लाई करना है इसको। एंड पी ए सी के बिल्कुल छोटा सा टीनी टाइनी सा प्रिसाइज्ड ब्रश के साथ हम इसको ब्लेंड करेंगे। बहुत ही अच्छा ब्रश है ये भी। एंड अभी थोड़ा सा ब्रश चेंज किया हमने। एंड इसके ऊपर हमने शेडो डिपॉजिट कर दी थोड़ी सी पर्पली पिंकी सी जो हमने ट्रांजिशन के लिए ली थी। सेम हम दूसरी आइज़ में करने वाले हैं, थोड़ा सा काजल पेंसिल करके थोड़ा सा हम काजल को बाहर को आउटर को स्मच करेंगे सेम ब्रश के साथ। एंड इसके ऊपर भी हम पर्पलिश सा शेडो अप्लाई करेंगे। एंड उसके बाद हम अपनी जो आइज़ है उसको कंप्लीट करेंगे, उसके ऊपर हम लैशेज़ लगाएंगे, मस्कारा करेंगे, लाइनर को थोड़ा सा टच अप देंगे जिससे हमारी जो आइज़ है वो और ज़्यादा डिफाइंड हो जाएंगी, ब्यूटीफाई हो जाएंगी। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, हुडा ब्यूटी की पैलेट से ही वही पर्पलिश सा शेड लगा रहे हैं जो हमने ऊपर लगाया था। एंड अब एंगुलर ब्रश की हेल्प से जो हमने विंग बनाने की कोशिश की थी, ये जो है ये स्मजी विंग है जो आजकल बहुत ट्रेंड में है। क्लाइंट्स डिमांड करते हैं कि मुझे बिल्कुल सॉफ्ट सटल सी लुक चाहिए, तो आप ऐसे की स्मजी विंग ड्रॉ कर सकते हैं। इसको हमने ब्लैक शेडो की हेल्प से ड्रॉ किया है एंगुलर ब्रश के साथ। एंड जो आज हम मस्कारा यूज़ कर रहे हैं ये है कलर सेंस का मस्कारा, बहुत अच्छा वाटरप्रूफ मस्कारा है। एंड इसके बाद हम लैशेज़ लगाने वाले हैं। लैशेज़ जो आज हम लगाने वाले हैं वो है थोड़ी सी सॉफ्ट सटल सी लाइट वेट सी लैशेज़। आज ज़्यादा हैवी लैशेज़ नहीं लगाने वाले हम इनके। आज हमने लैशेज़ लगाई है वो है यूरो पेरिस की लैशेज़ एंड जो उसका नंबर है वो है थर्टी नाइन नंबर। बहुत ही अच्छी लैशेज़ लग रही हैं, आप देख रहे हैं। एक तो इतनी ज़्यादा लाइट वेट है कि पता ही नहीं लगता है कि लैशेज़ लगी भी हुई हैं एंड उतनी ही एलिगेंट लुक देती है। तो जो हमारा ब्रो टिंट हमने पहले लगाया था वो अच्छे से ड्राई हो गया है एंड अब हम अपनी ब्रोज़ बना रहे हैं। ब्रोज़ के लिए आज हम जो शेड यूज़ कर रहे हैं वो है मैक का स्विस चॉकलेट, बहुत ही अच्छा शेड है। पहले हमने फॉरएवर फिफ्टी टू की ब्रो पैलेट यूज़ की थी, अब वो भी यूज़ कर सकते हैं। एंड ब्रश की बहुत डिमांड है ये वाली जो सर यूज़ कर रहे थे ब्रोज़ के लिए, वो है एनास्तासिया का ब्रश। एंड ये स्टेप बहुत ज़रूरी है लाइनर का टचअप देना आफ्टर लैशेज़, because glue जो है वो हमेशा दिखती है। तो हम लाइनर का टचअप दे चुके हैं वेगा के ब्रश के साथ, हमने लिक्विड लाइनर का टचअप दिया है। एंड अब दूसरी ब्रोज़ हम ड्रॉ कर रहे हैं। हमें हमेशा ब्रोज़ को नीट डिफाइन करना है, ब्लैक कलर कभी यूज़ नहीं करना है क्योंकि ब्लैक कलर जो है वो थोड़ा विची लुक देने लग जाती है। तो हमें हमेशा ब्राउनिश ब्लैक ब्राउनिश सा शेड यूज़ करना है, डार्कर ब्राउन सा, जो हमारी ब्राउज़ को बहुत ही अच्छा डिफाइन कर रही है। बहुत ही सुंदर लग रही है हमारी मॉडल। एंड अब हम लगाने वाले हैं लिप कलर। लिप कलर आप कैसा सजेस्ट करते हो? अगर ये आपकी मॉडल होती तो आप कैसे का लिप कलर लगाते हैं, पिंकिश और ब्राउनिश?
और जो ये मस्कारा है वो है फेरेरुशी का मस्कारा, जो आप हमारी हर एक वीडियो में देखते हो। लोअर लैश मस्कारा है, बहुत ही सुंदर है। कमेंट करके ज़रूर बताना कि अगर आप होते, आप मॉडल रेडी कर रहे होते तो आप क्या लगाते, पिंकिश लिप कलर या ब्राउनिश लिप कलर। तो अभी हम जो पेंसिल यूज़ कर रहे हैं वो है कलर एसेंस की लिप पेंसिल। ये थोड़ी ब्राउनिश शेड में है। हमें हमेशा कोई भी लिप कलर लगाना हो, भले वो पिंकिश शेड हो भले वो ब्राउनिश शेड हो, हमेशा चॉकलेट ब्राउन सा लिप कलर लेना, सॉरी लिप लाइनर लेना है एंड उसको अच्छे से अप्लाई करना है लिप लाइन के लिए। एंड हम अप्लाई कर रहे हैं पिंकी लिप कलर। पिंक जो हमने कलर लिया है वो है टू फेस्ड का माई टाइप, बहुत ही अच्छा शेड है ये। एंड इसके ऊपर आप थोड़ा क्रीमी लिप कलर भी अप्लाई कर सकते हैं। माई टाइप जो है वो लिक्विड कलर है, लिक्विड लिप कलर है। इसके ऊपर आप थोड़ा क्रीमी लिप कलर भी अप्लाई कर सकते हैं, ग्लॉस भी कर सकते हैं, क्योंकि आज हमने थोड़ा ग्लास फिनिश मेकअप दिया है तो ग्लॉस बहुत ही सुंदर लगेगी इस पर। एंड जो हमने ब्रश यूज़ किया है, ब्रश है प्रो आर्ट का एंड इसके ऊपर हम ग्लॉस लगा चुके हैं। Gloss is from Fenty and wow, हमारी मॉडल इतनी सुंदर लग रही है। सो गाइस, ऐसी ही सुंदर सुंदर लुक्स के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही लेना एंड कमेंट भी कर देना। एंड इंस्टाग्राम पे भी Himanshu Gupta makeup आर्टिस्ट के नेम से सर का पेज है, इसको भी फॉलो कर लेना। इसमें आपको बहुत ही सुंदर सुंदर रियल क्लाइंट्स मिलने वाले हैं। उनको कैसी प्रेफरेंस चाहिए होती है, उनकी क्या डिमांड होती है, वो सब मेंशन किया है। एंड सर कहाँ कहाँ घूमते हैं, सर कहाँ कहाँ जाते हैं।